Hello friend, welcome to my channel Shri Chakradhar publication. दोस्तों, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ इस बात पे है कि how to win yourself from corona, क्योंकि आजकल कोरोना फैला हुआ है और मुझे समझ नहीं आ रहा था इस टाइम पे कि मैं एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो बनाऊँ या फिर एक जनरल डिसीज़ से रिलेटेड वीडियो बनाऊँ। तो मैंने कुछ वीडियो में कुछ कहा है, मैं चाह मैं बस इतना चाहता हूँ कि अगर आप मेरी वीडियो को सुने पूरा तो इसे शेयर ज़रूर करें। अब आते हैं बात कोरोना पे। तो कोरोना पे बात आने से पहले हम कुछ चीज़ें बेसिकली जानना चाहेंगे, या मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिसे कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, इसी तरह से हमारी बॉडी में भी देखा जाए तो माइंड जो है वो एज अ प्रेसिडेंट है और वो कमांड देता है हमारे ऑर्गन्स को, like heart like heart, eyes, mouth, hands, legs, ये सब हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और हमारा जो है माइंड है वो प्रेसिडेंट है। तो वो हमें कमांड देता है और उस कमांड की वजह से ही हम सारे काम करते हैं। This is so called also so called self hypnosis, जिससे कि हम अपने आप को सेल्फ हिप्नोसिस आप गूगल कर सकते हैं और उसके बारे में ज़्यादा जान सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पे आपको ये बताना चाहता हूँ कि सब लेट सपोज़ आप कोरोना से व्यस्त हैं, अगर ग्रस्त हैं कोरोना से, और अगर आप घर में क्वारंटाइन हो रखे हैं, तो इस टाइम पे अब आपको क्या करना चाहिए। तो बेसिक सा फंडा है कि अगर आप कोरोना से ग्रस्त हैं तो इस सिचुएशन में आप अपने आप को पहले तो बहुत लकी समझिए कि आप घर में हैं। आप घर में हैं, चौदह दिन के लिए घर में हैं, मास्क लगाइए और गूँगे बन जाइए, बिल्कुल मूक। और सराउंडिंग तो आपको मिलेंगी नहीं, अगर मिलती हैं कुछ हालचाल फ़ोन करता है कोई आपको जानने के लिए कि कैसे हो, ये हो, अच्छी बात है, नहीं तो आपके पास टाइम ही टाइम है। आप अपने पास्ट में जाइए, आप अपने पास्ट में जाएंगे, आपको पता चलेगा कि आपके दुश्मन कौन थे। Is anger was your enemy, is greed was your enemy, is emotional attachment from liar was your enemy, is hate, so whatever this kind of, जैसे कि ये जितने भी एनिमीज़ आपके रहे हैं ना, आपको ना बेसिकली उनसे लड़ना है, कोरोना से नहीं लड़ना है। कोरोना तो चला जाएगा, कोरोना तो आप चाहें तो एक दिन में जा सकता है। कोरोना से बड़ी लड़ाई है अपने एनिमी से लड़ना, और आपके एनिमी अगर आपने जान लिए तो आपसे बड़ा योद्धा कोई नहीं। लाइक अगर आपको पता चलता है कि गुस्सा आपका सबसे बड़ी कमजोरी है, तो आप क्या कीजिए, पेपर पेन लीजिए और देखिए आप घर में खाली बैठे हैं, अब आपको इरिटेशन तो नहीं होगी, बट आप कोशिश तो कीजिए, उसको फोर्टी टाइम्स लिखिए कि मुझे गुस्सा नहीं आता। फोर्टी टाइम्स लिखिए, चालीस बार लिखेंगे, चालीस बार लिखने के बाद वो आपके कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस तीनों माइंड में बैठ जाएगा। और जब तीनों माइंड में बैठ जाएगा ना कि आपको गुस्सा नहीं आता है, तो जनरली आपको, लिटरली आपको गुस्सा नहीं आएगा। आपको कोई भी गुस्सा दिलाएगा आप शांत हो जाओगे, शांत रहोगे, उससे बात ही नहीं करोगे, उस सिचुएशन से ही चले जाओगे।
ठीक उसी तरह दूसरा एनिमी फाइंड कीजिए, तीसरा फाइंड कीजिए। ऐसे करते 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 आपको जितने आपके एनिमीज़ मिलते हैं इस चौदह दिन के अंदर, अब वो एनिमीज़ को जानिए और उसको नोट डाउन कीजिए और उसे फोर्टी टाइम्स लिखिए और लिखने के बाद उसे टीयर फाड़ दीजिए। ये वर्क करेगा, I bet you, seriously work करेगा। और जब आप जान जाएँगे कि आप एक सोल हैं, आप एक ट्रू सोल हैं, you are a very beautiful person, तब आपको सब अच्छे लगेंगे। सीरियसली, जब आपको पता चलेगा ना कि मैं सपोज़ मेरे सामने कोई खड़ा है तो वो भी वो भी एक सोल है, वो भी एक आत्मा है, आप भी एक आत्मा हो, सब एक जैसे हैं। तो गुस्सा किस बात का, लड़ाई किस बात की? सॉरी, पीछे शोर आ रहा है, शायद आपको मेरी आवाज़ में डिस्ट्रैक्शन आ रहा हो। मैं अभी अभी ये वीडियो डिसकंटिन्यू करता हूँ और आपको नेक्स्ट वीडियो जल्दी मैं आपको भेजूँगा। अभी तक के लिए मैंने आपको बता दिया है कि कोरोना से लड़ने के लिए आपको सेल्फ हिप्नोसिस से निकलना है बाहर और जानना है कि आपके एनिमीज़ कौन हैं, और अगर आप अपने एनिमी से जीत जाते हैं तो फिर आप कोरोना से भी जीत जाएँगे। और साथ ही साथ आप अपना आप इम्यूनिटी ठीक कीजिए, जैसा कहा है खाने को, लाइक काढ़ा पीजिए, ड्राई फ्रूट्स खाइए, वो ऐसी चीज़ें खाएंगे आप तो जैसा आप खाएंगे वैसे ही आपके विचार होंगे। सात्विक भोजन कीजिए, नॉन वेजिटेरियन डाइट को फोर्टीन डेज़ के लिए ऑलमोस्ट छोड़ दीजिए। Thank you so much, God bless you.